इतिहास्नो अनुभाव वर्तमानमा रप्तार अने भविशनी दुरंदेशी एनू नाम सूरत आज सूरत सहर की भविता में एक और डायमंड जुड़ गया है इस डायमंड की चमक के आगे दुनिया की बड़ी से बड़ी इमारतों की चमक फीकी पड़ रही है अब दुनिया में कोई भी कहेगा डायमंड बूर्ष तो सूरत का नाम साथ आएगा भारत का नाम भी आएगा यह बिल्डिंग नए भारत के नए सामर्थ और नए संकल्प का प्रतीक है सूरतियों की बर्सो पुरा निमांग आज पूरी हुई है सूरत एरपोर्ट के नए टर्मिनल का लोकारपन हुआ है और दूसरा बड़ा काम यह हुआ है कि अब सूरत एरपोर्ट को इंट्रनेस्लैनल एरपोर्ट का दर्जा मिल गया है गुजरात में अब टीन इंट्रनेश्टला एरपोर्ट हो गए हैं। सूरत सहर के साथ मेरा जो आत्मिय लगाव है उसको शब्तों में बया करने की ज़रूद नहीं है। आप लोग भली भाती जानते हैं। और सूरत ने सिखाया है कि जब सब का प्रयाज होता है तो हम कैसे बड़ी से बड़ी चुनोतियों का सामना कर सकते हैं।